स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। SECR Nagpur की तरफ से ITI pass out candidates के लिए 700 ज़्यादा पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आई थी, जो कि आपका नागपुर डिवीजन और मोतीबाग वर्कशॉप की तरफ से वैकेंसी निकाली गई थी। इसमें आपका शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट जारी हुई थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, और 5 तारीख से लेकर 15 तारीख यानी 5 से 15 सितंबर तक आप सबके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए गए थे अलग अलग ट्रेड के यहाँ पे। तो जो कैंडिडेट यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने गए थे, एक बार आप लोग कमेंट करके बताइएगा। एंड जो कैंडिडेट नहीं जा पाए उनके लिए यहाँ पे बड़ी अपडेट आ चुकी है। तो सबसे पहले मेरिट लिस्ट देख लेते हैं, उसके बाद उस अपडेट के बारे में बात करेंगे। उसके पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, साथ में वीडियो को लाइक व शेयर भी कीजिएगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट ऐसी सभी अपडेट व इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं tech study ITI Telegram channel पे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है या आप टेलीग्राम पे सर्च कर कर भी जुड़ सकते हैं। ये है मेरिट लिस्ट जो कि आपकी 30 अगस्त 2023 को जारी की गई थी। एंड इसमें आप लोग अपना नाम चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट इसमें शॉर्टलिस्ट हुए हैं। आप देखिए टोटल 778 पोस्ट की वैकेंसी, जिसमें 708 आपका नागपुर डिवीजन का था, 64 आपका मोतीबाग वर्कशॉप की वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई थी। इसमें आप देखेंगे फिटर ट्रेड का नागपुर डिवीजन का है। अगर फिटर ट्रेड में ही अकेले देखेंगे आप तो यहाँ पे अप्रॉक्स 300 के आसपास कैंडिडेट जो है फिटर ट्रेड में, सॉरी एक सौ छियासी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए थे। नेक्स्ट था आपका कारपेंटर। इसी तरह से बाकी पूरी जो लिस्ट है इसको आप लोग इसमें अपना नाम चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि ये स्कैंड कॉपी है, इसलिए आप यहाँ पे कोई चीज़ सर्च नहीं कर पाएंगे। जैसे आप सर्च भी करते हैं तो वो चीज़ फाउंड नहीं होगा, तो आपको इसमें अपना नाम चेक करना होगा। एंड अगर आपका नाम इसमें आता है तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे देखिए बुलाया गया था, और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट रखी गई थी वो यहाँ पे थी 5 सितंबर से स्टार्ट था। सीरियल नंबर वाइज यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया था, और लास्ट जो डेट थी वो रखी गई थी 15 सितंबर 2023। 15 सितंबर को यहाँ पे क्या था कि जो भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो E W S, P H या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट थे वो जा सकते थे। एंड 14 सितंबर में यहाँ देखिए क्या था, जो भी E W S, P H या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं जिन्होंने अप्लाई किया हो नागपुर डिवीज़न के लिए वो यहाँ पे जा सकते थे, क्योंकि आपका अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे जो है E W S, P H या एक्स सर्विसमैन वाला ऑप्शन नहीं आता है। ठीक है, तो यहाँ पे अब जो कैंडिडेट्स मान लीजिए आप अगर सेलेक्ट हुए थे और आप 15 तक किसी रीजन से नहीं जा पाए, तो नागपुर की तरफ से एक बहुत ही अच्छी अपडेट आई है। एंड आप सबको ये मेल भी आया होगा, आपको डीवी के लिए एक अलग से डेट और टाइम दे दिया गया है। आप अगर एबसेंट रह गए किसी रीजन से तो आप उस डेट पे जाके अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। ठीक है, लेकिन आपको क्या क्या ले जाना होगा उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये चेकलिस्ट का प्रिंट आउट निकाल लेना है और इसमें जितनी चीज़ें लिखी हैं उन पे आपको टिक करते जाना है कि आप ये ले लिए हैं, ये बनवा चुके हैं या नहीं। ठीक है, इसको आपको टिक करते हुए जाना है जिससे कि आपको वहाँ पे डीवी में कोई प्रॉब्लम ना हो। मेडिकल सर्टिफिकेट का यहाँ पे कोई प्रोफार्मा या मेडिकल के बारे में नहीं लिखा कि आपको मेडिकल सर्टिफिकेट ले जाना है या नहीं, तो उसे आप नहीं ले जाएंगे। उसे यहाँ पे जहाँ तक चांसेस हैं ज्वाइनिंग के टाइम पे जब आपको बुलाया जाएगा तो मेडिकल सर्टिफिकेट के साथ आपको बुलाया जा सकता है।
तो यहाँ पे जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए थे नहीं जा पाए किस रीजन से, देखिए यहाँ पे इस तरह से आपको भी मेल आया होगा। SEC railway Nagpur division और वर्कशॉप मोतीबाग में अप्रेंटिसशिप एक्ट 19 के तहत वर्ष 2023-24 के लिए एक्ट अप्रेंटिस की नियुक्ति के लिए दस्तावेज सत्यापन, इस तरह का एक मेल आया होगा आप, जिसमें यहाँ पे देखिए लिखा है वर्ष 2023-24 के लिए नागपुर मंडल की तरफ से एक्ट अप्रेंटिस भर्ती के लिए 5 सितंबर से 15 सितंबर तक विभिन्न ट्रेड के शॉर्टलिस्टेड उम्मीदवारों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया गया था। इस संदर्भ में सूचित किया जाता है कि वह शॉर्टलिस्टेड उम्मीदवार किसी कारणवश उपरोक्त दिनांक को दस्तावेज सत्यापन के लिए उपस्थित नहीं हो पाए थे, उन्हें एक आखिरी अवसर दिया जा रहा है। वो अपने मूल दस्तावेजों के साथ वरिष्ठ मंडल कार्मिक अधिकारी कार्यालय दक्षिण पूर्व मध्य Railway नागपुर मंडल के भर्ती विभाग में दिनांक 22 नौ से 23 नौ को उपस्थित हो सकते हैं। तो आप 22 सितंबर से 23 सितंबर के बीच, यानी 22 या 23 किसी भी दिन आप जा सकते हैं और अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं अगर आप एबसेंट रहे हैं उस केस में। तो यहाँ एक और बात समझने वाली है कि अगर इसके बाद भी कुछ कैंडिडेट एबसेंट रह जाते हैं तो पूरा चांसेस है इसमें अगली मेरिट लिस्ट भी आएगी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। अब वो ज्वाइनिंग के पहले देंगे या ज्वाइनिंग के बाद देंगे वो डिपार्टमेंट डिसाइड करेगा, लेकिन ये तो लगभग तय है कि आपको जो है सेकेंड मेरिट लिस्ट यहाँ पे देखने को मिल सकती है इसके बाद। इस तरह की कोई भी अपडेट आपके पास आती है तो आप भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, जिस तरह से मनीष जी ने हमारे साथ शेयर किया tech study I T I at the rate Gmail dot com पर। ठीक है, कोई भी आपका डाउट हो, कोई सवाल हो, कोई हेल्प चाहिए, वो भी आप इसमें मेल कर सकते हैं। साथ ही साथ आपके पास ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन और अपडेट आती है तो वो भी आप हम तक मेल कर सकते हैं, जिससे कई सारे कैंडिडेट्स की यहाँ पे हेल्प हो जाती है। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। कई सारी परमानेंट जॉब और अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी चैनल पे आई हुई हैं, जिनका हमने अपडेट भी दे दिया है, उसे आप चेकआउट करके जिसमें भी एलिजिबल होते हैं उसमें फॉर्म ज़रूर फिलअप कर लीजिएगा, जिससे आपको आसानी हो अपने कैरियर में आगे प्रोग्रेस करने में। तो अपडेटेड रहेंगे हर तरह की अपॉर्चुनिटी से, तो कहीं ना कहीं आपके लिए वो हेल्पफुल रहेगा। और अच्छे से अपनी पढ़ाई में लगे रहिए, बिल्कुल बिना किसी लापरवाही के, क्योंकि आने वाला टाइम जितनी आप मेहनत किए रहेंगे उसका रिवार्ड आपको अच्छा मिलेगा। कई सारी वैकेंसीज आने वाली हैं। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना।